नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। शुरुआत करेंगे आज की बड़ी खबर के साथ। मुंबई क्राइम ब्रांच ने सोमवार को पोर्न फिल्में बनाने और प्रसारित करने के मामले में एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा को गिरफ्तार कर लिया है। अब इस मामले में राज कुंद्रा की चैट्स सामने आई है। इन चैट्स में राज कुंद्रा प्रदीप बख्शी से हॉट शॉट डिजिटल एप्लीकेशन की कमाई के बारे में बात कर रहे हैं। इन चैट से खुलासा हुआ है कि अश्लील फिल्मों के जरिए राज कुंद्रा रोजाना लाखों रुपए कमा रहे थे। बॉलीवुड अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के पति और बिजनेसमैन राज कुंद्रा को मुंबई क्राइम ब्रांच की प्रॉपर्टी सेल ने सोमवार रात को गिरफ्तार किया है। उनके खिलाफ पोर्न फिल्मों के निर्माण में शामिल होने के आरोप है। पुलिस ने कहा था कि उनके पास कुंद्रा के खिलाफ पर्याप्त सबूत है। वहीं आपत्तिजनक ऑडिशन को लेकर मॉडल ने किया खुलासा। एक्टर शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा गिरफ्तार। ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रोल देने के बहाने पोर्नोग्राफी। गिरफ्तार हुए शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा यूके में कंपनी व्हाट्सएप से रोजाना कमाई का हिसाब। पोर्नोग्राफी मामले में बिजनेसमैन राज कुंद्रा हुए अरेस्ट। चैट से हुआ खुलासा, राज कुंद्रा रोजाना लाखों का रुपए कमा रहे थे। राज कुंद्रा के एक और साथी को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार किया। पोर्न फिल्में बनाने का है आरोप। राज कुंद्रा की व्हाट्सएप चैट से हुआ है खुलासा। वहीं मॉडल सागरिका सोना सुमन ने राज कुंद्रा पर कुछ गंभीर आरोप लगाए हैं। मॉडल ने बताया कि उनसे एक वीडियो कॉल में वर्चुअल ऑडिशन देने के लिए कहा गया था। मॉडल के मुताबिक वीडियो कॉल में तीन शख्स थे, जिनमें से एक को मॉडल राज कुंद्रा बताती है। मॉडल ने कहा कि वीडियो कॉल के दौरान उसने न्यूड ऑडिशन देने को कहा गया था। इस डिमांड के बाद मॉडल ने ऑडिशन देने से मना कर दिया। देखिए आप भी मॉडल सागरिका शोरा सुमन ने क्या खुलासा किया।
मैं सागरिका सोना सुमन अ, मैं एक मॉडल हूँ मैं इंडस्ट्री में थ्री और फोर इयर्स से हूँ और अ, मैंने ज़्यादा काम नहीं किया because मैं बहुत चूज़ी हूँ लेकिन मैं अभी चल रहा है मेरा। एक्चुअली लॉकडाउन में अ, कुछ ऐसी बा, बातें हुई जो मैं शेयर करना चाहती हूँ। लॉकडाउन के दौरान मुझे एक कॉल आया था, अगस्त का टाइम था, कनेक्टेड कॉल था और कॉल पे उमेश कामत जी थे। उन्होंने मुझे एक वेब सीरीज़ के लिए ऑफ़र किया जो कि राज कुंद्रा जी उसके ओनर थे, प्रोड्यूसर थे। तो मेरे बार बार पूछने के बाद उन्होंने बताया, मैंने कहा राज कुंद्रा कौन? तो उन्होंने मुझे बताया कि शिल्पा शेट्टी के हस्बैंड।
तो उन्होंने मुझे कहा कि आप साथ में जुड़ के काम करो, काफ़ी अच्छा रहेगा, आपको कंटिन्यू काम भी मिलता रहेगा और आप काफ़ी आप हाई अप पे चली जाएँगी। तो मैंने कहा ओके I am ready. तो उन्होंने फिर ऑडिशन के लिए कहा। तो मैंने कहा अभी कोविड का टाइम चल रहा है तो ऑडिशन कैसे ले सकते हैं हम? तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं मैडम, आप वीडियो कॉल पे मुझे ऑडिशन दे सकते हो। वीडियो कॉल पे जब वो आए तो उन्होंने मुझसे डिमांड किया कि आपका न्यूड ऑडिशन लेना है। तो मैं बहुत शॉक्ड हो गई कि न्यूड ऑडिशन तो तो मैंने इंटरेस्ट मना कर दिया कि I am not interested, मुझे मैं नहीं कर सकती। तो उसमें तीन लोग थे वीडियो कॉल पे, जिसमें से एक का चेहरा रिवील नहीं हो रहा था, I think so वो राज कुंद्रा जी थे। मैं बस यही बोलना चाहती हूँ कि अभी मीडिया में जैसी चीज़ें आ रही है, राज कुंद्रा जी का नाम सामने आया है, मैं बस यही चाहती हूँ जल्द से जल्द जल्द उनको अरेस्ट किया जाए और ऐसे रैकेट का पर्दाफाश किया जाए।
अब इस मामले में राज कुंद्रा की व्हाट्सएप चैट वायरल हो रही है, जो कि स्क्रीन पर चैट्स की इन कॉपी से पता चलता है कि राज कुंद्रा ने अपना एक व्हाट्सएप ग्रुप बना रखा था। इस ग्रुप के एडमिन भी राज कुंद्रा ही थे। ग्रुप में राज के अलावा कुल चार लोग, मेघा वियान अकाउंट्स और Pradeep Bakshi, Rob digital marketing hotshot और Roy Evans content head hotshot शामिल थे। ये व्हाट्सएप चैट अक्टूबर 2020 के हैं। इन चैट से पता चलता है कि ऐप पर लाइव शोज के जरिए एक लाख पचासी हजार रुपए की फिल्मों से रोजाना चार लाख तिरपन हजार रुपए तक की रोजाना कमाई हो रही थी। उस समय तक अश्लील कंटेंट वाले ऐप हॉटशॉट के 20 लाख सब्सक्राइबर हो चुके थे। अब राज कुंद्रा के साथी रेयोन जॉन शार्पे पोर्न फिल्मेज ही नहीं, शिल्पा शेट्टी की कंपनी से भी जुड़े हुए हैं। राज कुंद्रा इस चैट में प्रदीप बख्शी से आर्टिस्टों के बकाया पैसे जल्द से जल्द देने की बात भी कर रहे हैं। राज कुंद्रा ने बख्शी से कहा कि उनकी एक लाइव करने वाली आर्टिस्ट प्रिया सेन गुप्ता को पेमेंट नहीं मिला है और उसे तुरंत दिया जाए। 10 अक्टूबर के चैट से इस बात का भी खुलासा हुआ था कि कुल इक्यासी आर्टिस्ट ने समय पर पैसा नहीं मिलने की शिकायत की है। बता दें कि फरवरी 2021 में क्राइम ब्रांच ने मुंबई में अश्लील फिल्म बनाने और उन्हें कुछ ऐप्स पर दिखाने का मामला दर्ज किया था। क्राइम ब्रांच ने आगे बताया कि इस मामले में सोमवार को राज कुंद्रा को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने पिछले सप्ताह दो एफआईआर दर्ज की और नौ लोगों को कथित तौर पर एक्ट्रेस को अश्लील फिल्म के लिए न्यूड सीन शूट करने के लिए मजबूर करने के आरोप में गिरफ्तार किया।
बताते चले कि क्राइम ब्रांच ने सोमवार को पहले राज कुंद्रा को पूछताछ के लिए बुलाया था और इसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। राज कुंद्रा के व्हाट्सएप चैट सामने आए हैं तो जो इनकी पोर्नोग्राफी का रैकेट चल रहा था। पोर्नोग्राफी से जुड़े एक बड़े रैकेट का मुंबई पुलिस ने भंडाफोड़ किया है। अश्लील फिल्मों का यह नेटवर्क ब्रिटेन से संचालित होता था। इसमें कुंद्रा का रिश्तेदार भी शामिल है। पोर्न फिल्म बनाने और ऐप पर प्रकाशित करने का मामला इस साल फरवरी में सामने आया था। इस मामले में रेयान जॉन थारपे नामक एक शख्स की भी नेरुल से गिरफ्तारी की गई थी। इस मामले में राज कुंद्रा का पूर्व पीए उमेश कामत की गिरफ्तारी हुई थी। मॉडल एक्ट्रेस गहना वशिष्ठ समेत 11 लोगों को गिरफ्तार किया गया था। खबर है कि कामत की गिरफ्तारी के बाद ही कुंद्रा के खिलाफ पुलिस को सबूत मिले थे। बिजनेस पार्टनर भी है राज कुंद्रा। क्राइम ब्रांच के सूत्रों की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार कुंद्रा का एक रिश्तेदार लंदन में केंड्रिन प्रोडक्शन नाम की कंपनी चलाता था। इस कंपनी का मालिक और निवेशक कुंद्रा ही है। दरअसल यह कंपनी कई एजेंट्स को अश्लील फिल्में तैयार करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट देती है और इनकी फंडिंग भी करती है। पुलिस के हाथों व्हाट्सएप चैट भी लगी है, जिसमें कुंद्रा सक्रिय रूप से बिजनेस की जानकारी हासिल कर रहा है। व्हाट्सएप चैट ने खोले राज कुंद्रा के राज। एच अकाउंट्स नाम से एक ग्रुप तैयार किया था। इस ग्रुप के जरिए ही रोज की कमाई, मॉडल को भुगतान समेत बिजनेस से जुड़ी कई अहम बातें की जाती थी। इस ग्रुप में कुल पांच लोग शामिल थे और कुंद्रा इसका एडमिन था। कैसे होता था यह कारोबार? ब्रिटेन में चल रही केंड्रिन नाम की प्रोडक्शन कंपनी वीडियो को ऐप पर भेजने का काम करती थी। भारत में कामत इस कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव था और इससे जुड़ा सारा काम देखता था। फरवरी में गिरफ्तार हुई मॉडल गहना और कामत को अश्लील फिल्में बनाने का काम केंड्रिन प्रोडक्शन से ही मिलता था। एडवांस पेमेंट मिलने के बाद ये दोनों फिल्म के निर्माण में लग जाते थे और ईमेल के जरिए इसे कंपनी तक भेजते थे। इस प्रक्रिया के बाद फिल्म से जुड़े लोगों के खाते में भुगतान पहुंच जाता था। अंत में फिल्म को ऐप पर अपलोड किया जाता था। क्राइम ब्रांच शाखा के अनुसार पोर्न वीडियो शूट करने के बाद आरोपी उन्हें वी ट्रांसफर के जरिए एक विदेशी कंपनी में भेजते थे और भारतीय कानून से बचने के लिए इसे कई ऐप्स पर अपलोड किया गया था। जांच के दौरान क्राइम ब्रांच ने उमेश कामत नाम के एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया जो कि कुंद्रा के साथ काम करता था।
इसी पोर्नोग्राफी के मामले में इन्वेस्टिगेशन के दौरान क्राइम ब्रांच को यह भी मालूम पड़ा कि केंड्रिन प्रोडक्शन हाउस देश भर में इसी तरह अलग अलग एजेंट्स के ज़रिए पोर्नोग्राफी का ये कारोबार चल रहा है और पोर्नोग्राफी की फंडिंग करते हैं। उमेश की गिरफ्तारी के बाद कुंद्रा की इस पोर्न रैकेट में अहम भूमिका सामने आई, लेकिन क्राइम ब्रांच ने सबूतों के अभाव में उस समय उन्हें गिरफ़्तार नहीं किया था। क्राइम ब्रांच ने इस साल 10 फरवरी को सूरत से एक सी ग्रेड फ़िल्म डायरेक्टर को गिरफ़्तार किया, जिसकी पहचान तनवीर हाशमी उर्फ़ तन के रूप में हुई, जिसने अब तक आठ फ़िल्मों को डायरेक्ट किया है और अपने कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल कर अभिनेत्रियों को पोर्नोग्राफी की शूटिंग में फंसाने के लिए इस्तेमाल भी कर रहा था। जाँच के दौरान क्राइम ब्रांच ने पाया कि वह अश्लील वीडियो भी शूट कर रहा था, जिसे बाद में कामत के ज़रिए यूके स्थित केरनिन लिमिटेड को भेजा गया था। विदेशी आईपी एड्रेस का इस्तेमाल करके पोर्न वीडियो अपलोड करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले application hot shot, न्यूफील्स, हॉट हिट और एक्सेप नाउ टीवी थे। पुलिस ने पाँच लाख अड़सठ हज़ार रुपए के कई डिवाइस भी जब्त किए हैं, जिनका इस्तेमाल एक बंगले में पोर्न वीडियो शूट करने के लिए किया गया था। फ़िलहाल पुलिस मामले की जाँच कर रही है। अगर अदालत में आरोप साबित होते हैं तो उन्हें लाखों रुपए जुर्माना देना पड़ सकता है। साथ ही राज कुंद्रा जेल भी जा सकते हैं। पूरे मामले को लेकर राज कुंद्रा पर मुख्यतः आईपीसी की धारा दो सौ बानवे, दो सौ तिरानवे, चौंतीस, चार सौ बीस और प्रौद्योगिकी अधिनियम की धारा सतासठ और सतासठ ए समेत कई अन्य धाराओं के साथ मामला दर्ज किया गया है। गिरफ्तारी के तुरंत बाद मुंबई पुलिस की अपराध शाखा के प्रॉपर्टी सेल द्वारा राज कुंद्रा को जेजे अस्पताल में मेडिकल जाँच के लिए ले जाया गया। बाद में उन्हें मुंबई पुलिस आयुक्त के कार्यालय ले जाया गया और फिर उन्होंने मुंबई की अपराध शाखा की हिरासत में रात बिताई और आज कोर्ट में उनकी पेशी होगी। आपको बता दें कि राज कुंद्रा पहले भी कई विवादों में रह चुके हैं। राज कुंद्रा का विवादों से पुराना नाता है। सट्टेबाजी के कारण आईपीएल से ही वह आजीवन बैन हो चुके हैं। हालाँकि ये पहली बार नहीं है जब राज कुंद्रा किसी विवाद में फंसे हैं। पिछले साल मार्च में शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा दोनों का नाम सतयुग गोल्ड प्राइवेट लिमिटेड से जुड़े एक कथित घोटाले में था। ये एक गोल्ड ट्रेडिंग कंपनी है जिसके वे पूर्व डायरेक्टर हैं। ईडी ने 2019 में गैंगस्टर इकबाल मिर्ची और कई दूसरे आरोपियों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग जांच के सिलसिले में भी कुंद्रा को तलब किया था। दरअसल 2009 में राज कुंद्रा और शिल्पा शेट्टी मॉरिशस की एक कंपनी की मदद से राजस्थान रॉयल्स के मालिक बने। इस टीम ने आईपीएल का पहला खिताब भी अपने नाम किया था, मगर जून 2013 में इस टीम का उस समय झटका लगा जब कुंद्रा को सट्टेबाजी के आरोप में दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया।
स्पॉट फिक्सिंग मामले में उनका नाम काफी उछला। राजस्थान रॉयल्स के भी कुछ खिलाड़ी इस मामले में गिरफ्तार हुए थे। तेज गेंदबाज एस श्रीसंत, अंकित चौहान तथा अजीत चंदेला भी पुलिस की गिरफ्त में आ गए थे। राज कुंद्रा ने इस बात को स्वीकार भी किया था कि उन्होंने सट्टा खेला था। इसके बाद उनकी टीम को दो साल के लिए बैन कर दिया गया, जबकि 2015 में राज कुंद्रा से को आईपीएल से आजीवन बैन कर दिया गया।
ऐसा अवसर फिर नहीं मिलेगा। अब हरियाणा सरकार की दीनदयाल आवास योजना के अंतर्गत सेक्टर वन तरावड़ी में 135 और 142 गज के प्लॉट्स मात्र इक्कीस हजार रूपए देकर बुक करवाएं। गेटेड सोसाइटी, सड़क sewerage, street light, park, community centre, तुरंत रजिस्ट्री और पोसेशन भी। Call nine four double six zero three four triple zero.